नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। और आज की सबसे बड़ी खबर यह है कि भारतीय जनता पार्टी के 12 Lok Sabha सांसदों ने इस्तीफा दे दिया है। जी हां, भाजपा के 12 Lok Sabha सांसदों ने अभी अभी इस्तीफा दे दिया है और उनके इस्तीफा देने के पीछे की जो वजह भी है वह वजह काफी खास है। और यह खास वजह यह है कि भारतीय जनता पार्टी अब अपने सांसदों का इस्तीफा दिला करके भाजपा को मजबूत करने की रणनीति पे आगे बढ़ी है। दरअसल भारतीय जनता पार्टी ने देश के पांच राज्यों में हुए विधानसभा चुनाव में शानदार प्रदर्शन किया है। तीन राज्यों में भाजपा की सरकार बनी है और शेष दो दो राज्य रहे हैं वहां भी भारतीय जनता पार्टी के विधायकों की संख्या पिछले चुनाव की तुलना में इस बार बढ़ी है। और इन सबके बीच पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव को जीतने के लिए भाजपा ने जो अपनी रणनीति बनाई थी, उस रणनीति को अगर आप याद करें तो भाजपा ने Lok Sabha में निर्वाचित 21 सांसदों को इस बार देश के अलग-अलग राज्यों में विधानसभा के चुनाव में उतारा था। और जब 3 दिसंबर को चुनाव परिणाम आए हैं तो अगर आप उन चुनाव परिणामों पर गौर करेंगे तो उन चुनाव परिणाम में किस जिन सांसदों को भाजपा ने टिकट दिया था उसमें से 12 सांसद निर्वाचित होकर के देश के अलग-अलग राज्यों के विधानसभाओं में गए हैं। यानी कि भारतीय जनता पार्टी के 12 सांसद अब अपने-अपने क्षेत्र में विधायक भी बन चुके हैं। और अगर नियमों की बात करें तो नियम यह है कि अगर कोई निर्वाचित जनप्रतिनिधि सांसद है और वह विधायक का चुनाव लड़ते हैं और चुनाव जीत जाते हैं, या फिर अगर कोई व्यक्ति विधायक है और सांसद का चुनाव लड़ते हैं और जीत जाते हैं, तो नियमों के अनुसार उन्हें अगले 14 दिनों के भीतर अपने एक पद को छोड़ना पड़ता है। तो ऐसे में भारतीय जनता पार्टी ने जिन सांसदों को विधानसभा चुनाव में मैदान में उतारा था और उसमें से जो 12 सांसद चुनाव जीत करके अलग-अलग विधानसभा में निर्वाचित हुए हैं, उन्होंने अब अपना इस्तीफा दे दिया है। और Lok Sabha चुनाव में जब अब कुछ महीने ही शेष बचे हैं तो उसके पहले भारतीय जनता पार्टी ने इस बड़े उलटफेर को करते हुए अब अपने एक दर्जन सांसदों से आज इस्तीफा ले लिया है और सांसदों ने अलग-अलग जो राज्यों से निर्वाचित हुए हैं उन्होंने अपना इस्तीफा भी अब सौंप दिया है। दरअसल अगर हम बात करें भारतीय जनता पार्टी के सांसदों का जिन्होंने विधानसभा चुनाव में मैदान में अपनी किस्मत आजमाई थी, तो उसमें भारतीय जनता पार्टी ने राजस्थान और मध्य प्रदेश से सात-सात Lok Sabha सांसदों को, जबकि छत्तीसगढ़ में 4 और तेलंगाना में 3 सांसदों को विधानसभा का चुनाव लड़ाया। मध्य प्रदेश में केंद्रीय कृषि मंत्री Naredendra Singh Tomer, केंद्रीय मंत्री प्रहलाद पटेल और फग्गन सिंह कुलस्ते, सांसद राकेश सिंह, गणेश सिंह, रीति पाठक, उदय प्रताप सिंह को चुनाव मैदान में उतारा गया था। इनमें तोमर, पटेल, राकेश सिंह, रीति पाठक और राव उदय प्रताप सिंह चुनाव जीते हैं, जबकि कुलस्ते और गणेश सिंह चुनाव हार गए हैं। जबकि राजस्थान की अगर हम बात करें तो राजस्थान में राज्यवर्धन सिंह राठौर, दिया कुमारी, बाबा बालकनाथ, देवजी पटेल, नरेंद्र कुमार और भागीरथ चौधरी को भारतीय जनता पार्टी ने सांसद रहते हुए विधानसभा के चुनाव में उतारा और इसके साथ ही राज्यसभा सांसद किरोड़ी लाल मीणा को भी चुनाव मैदान में उतारा गया था। इसमें राठौर, दिया कुमारी, बाबा बालकनाथ और मीना अपने अपने विधानसभा क्षेत्रों में चुनाव जीत गए हैं। वहीं छत्तीसगढ़ में भी केंद्रीय राज्य मंत्री रेणुका सिंह, गोमती साय, अरुण साव, विजय बघेल ने चुनाव लड़ा और इसमें विजय बघेल चुनाव हार गए। इसके अतिरिक्त शेष जो थे उन्होंने चुनाव में जीत हासिल की है। जबकि तेलंगाना की अगर हम बात करें तो तेलंगाना में भारतीय जनता पार्टी ने बंडी संजय, अरविंद धर्मपुरी, सोयम बापूराव को चुनाव मैदान में उतारा, लेकिन ये तीनों के तीनों ही चुनाव हार गए। तो अब चुनाव हारने के बाद जो जो एक दर्जन सांसद इस बार चुनाव जीत करके तीनों राज्यों से निर्वाचित हुए हैं, यानी कि मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ से भारतीय जनता पार्टी के जो एक दर्जन सांसद अब निर्वाचित होकर अपने अपने राज्यों में विधानसभा में पहुंचे हैं, उन तमाम सांसदों ने अपना इस्तीफा दे दिया है। और माना जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी अगले Lok Sabha चुनावों के पहले इन तमाम राज्यों में अपने आप को सशक्त करने के लिए इन सांसदों के बूते एक बड़ी रणनीति पे आगे बढ़ी है और उसी का यह हिस्सा है कि अब ये सांसद अपने राज्यों की विधानसभाओं में पहुंच करके अपने अपने क्षेत्र और अपने अपने पूरे इलाके में भाजपा को सशक्त करने के लिए जमीनी स्तर पर बड़ा काम करेंगे और भारतीय जनता पार्टी इस रणनीति से छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और राजस्थान में एक बार फिर से Lok Sabha चुनाव में अपना जीत का परचम लहराने के लिए बड़ी रणनीति पे आगे बढ़ेगी।